हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। Welcome back to my YouTube channel. साथियों, आज की वीडियो 30 डेज computer literacy workshop से संबंधित है। आज की वीडियो में देखेंगे डे 16 का असेसमेंट, कैसे इस असेसमेंट को करना है और किस तरह इसको सबमिट करना है, वह सब आज की वीडियो में बताया जाएगा। साथियों, computer literacy workshop एक बहुत अच्छा प्रोग्राम है और इसमें प्रतिदिन नई-नई जानकारी दी जाती है। आज इसमें पिक्सल लैब नाम के एक एप्लीकेशन के विषय में बताया गया है, जिसी के ऊपर आज का असेसमेंट है। तो शुरू करते हैं आज का असेसमेंट और देखते हैं कि इस असेसमेंट में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। साथियों, आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि आप मेरे YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप मेरा YouTube channel subscribe करें, जिससे आपको इसी प्रकार की अन्य उपयोगी वीडियो समय-समय पर मिलती रहा करें। साथियों, अगर आप इस प्रकार की वीडियो को अपने व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर पाना चाहते हैं तो मैंने इसके लिए व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप बनाए हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो और करते हैं आज 1 फरवरी का असेसमेंट। लीजिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। इमेज के अंदर टेक्स्ट इंसर्ट कराने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग करेंगे? Option 1 texture, option 2 opacity, option 3 emboss, option number 4 mask. तो साथियों, इसका सही जवाब है टेक्सचर। इमेज के अंदर टेक्स्ट इंसर्ट कराने के लिए टेक्सचर ऑप्शन का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है, किस विकल्प का उपयोग टेक्स्ट या इमेज दोनों के लिए आउटलाइन बॉर्डर देता है? पहला ऑप्शन है शेडो, दूसरा है stroke, option 3 emboss, option 4 padding. तो साथियों, इसका सही जवाब जो मुझे लग रहा है वह है option number 4 padding. Next question है, पोस्टर में स्टिकर इंपोर्ट करने के लिए किस टूल का उपयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है सर्कल टूल, दूसरा है टेक्स्ट टूल, नंबर 3 पर है रेक्टेंगल टूल, नंबर 4 पर है पॉलीगन टूल। तो साथियों, इस क्वेश्चन का भी मुझे जो सही जवाब लगता है वह है option number 4 polygon tool. अगला क्वेश्चन है, क्या हम अपने प्रत्येक, क्या हम अपने पोस्टर पर प्रत्येक ऑब्जेक्ट को लॉक कर सकते हैं? Option 1 yes, option 2 no, option 3 may be. इसका सही जवाब जो लगता है मुझे ऑप्शन 1 यस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेक्स्ट टूल का कौन सा विकल्प टेक्स्ट के कुछ हिस्से को हटा देता है? Option one style, option two font, option three opacity, option number four mask. तो साथियों, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर मस्क। आज का सेशन आपको कैसा लगा? अच्छा लगा, इट वाज एक्सीलेंट. क्या आप प्रशिक्षण में सीखी हुई चीज़ों को अपने शिक्षण कार्य में प्रयोग करेंगे? करेंगे, यस। तो साथियों, एक बार सबमिट करने से पहले इसको अपनी एंट्री देख लेते हैं एक बार। ईमेल एड्रेस हो गया है, नाम भी हो गया है, डेजिग्नेशन, स्कूल का नाम गलत हो गया है, दोबारा देख लेने से ये फ़ायदा हो जाता है। चलिए, नाम भी ठीक कर दिया है मैंने, हमारा ब्लॉक सही हो गया है, डिस्ट्रिक्ट सही है, व्हाट्सअप नंबर भी सही है। पहला क्वेश्चन का जवाब हो गया है, दूसरे का भी हो गया है, तीसरा भी, नंबर फोर और नंबर फाइव, ये सब हो गए हैं। चलिए इसको सबमिट करते हैं। तो साथियों, आज भी इसमें रेस्पॉन्स तो हमारा रिकॉर्ड हो गया है, लेकिन स्कोर शो नहीं हो पा रहा है। तो आशा करता हूँ हमारे सभी जवाब सही होंगे। तो साथियों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे आप लाइक करें और अपने अन्य मित्रों में भी शेयर कर दें ताकि वो भी इससे लाभान्वित हो सकें। साथियों, अगर आपको मेरे बनाई गई वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ आप मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें, साथ ही मेरे वीडियो पर भी आप कमेंट किया करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।